Hello everyone, once again a very warm welcome to all of you on your most trusted platform Youth Competition Times. दोस्तों, आप जानते हैं कि youth competition times civil engineering के क्षेत्र में किताबों की एक बृहद श्रृंखला लाता है, लेकिन छात्रों की भारी डिमांड पर पहली बार यूथ कंपटीशन टाइम्स ने UPSSSC-JE 2024 के एग्जाम से रिलेटेड, मेंस के एग्जाम से रिलेटेड सिविल का पहला BATCH अपना लॉन्च कर दिया है, जिस BATCH को आप लोग एसेस कर सकते हैं। 10 अगस्त से इसकी क्लासेस लाइव चलेंगी, आप लोग ऐप में लाइव जुड़ सकते हैं। लेकिन आप हमसे पूछेंगे कि सर इस BATCH में फीचर्स क्या है, आप ऐसा क्या कर रहे हैं जो बाकी लोग नहीं कर रहे हैं। हाँ, बाकी तो बहुत सारे लोग आप बैचेस चला रहे हैं, आप ऐसा क्या नया दे रहे हैं। तो अगर इस BATCH की फीचर्स की बात करो तो ये जो BATCH है CIVIL ENGINEERING का, अगर इस BATCH की बात करें तो साहब ये BATCH में लगभग 21,000 प्लस ऑब्जेक्टिव के डिटेल्ड सोल्यूशन है। अगर हम लोग बात करें कितने हैं टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्टिव हम लोग जो लेकर चलेंगे वो 21,000 प्लस ऑब्जेक्टिव के डिटेल्ड सॉल्यूशन लेकर बातचीत करेंगे। दूसरी बात जो है, दूसरी बात साहब, सबसे बड़ी चुनौती जो डिप्लोमा के बच्चों के साथ आती है वो आती है लैंग्वेज का इशू। लैंग्वेज का इशू आती है। मैं अगर आपसे कहूं, एकदम सरल भाषा में बात कहूं तो यह BATCH हिंदी माध्यम का बच्चा हिंदी में पढ़ सकता है और इंग्लिश माध्यम का बच्चा, इंग्लिश मीडियम का बच्चा वो इंग्लिश में पढ़ सकता है। किस में पढ़ सकता है? इंग्लिश में पढ़ सकता है। तो आप हिंदी वाले हैं तो हिंदी में पढ़ सकते हैं, अंग्रेजी वाले हैं तो अंग्रेजी में पढ़ सकते हैं। कंटेंट सेम होगा, सेम कंटेंट होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, कोई भी समस्या नहीं होगी। अच्छा, मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि भाई ये जो 21,000 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो बाइलैंग्वेल होंगे, ना तो अंग्रेजी होगा अकेले, ना तो अकेले हिंदी होगी। बाइलैंग्वेल कंटेंट होगा, हिंदी वाला बच्चा भी सहज होगा इसमें और अंग्रेजी वाला बच्चा भी सहज होगा इसमें। दूसरी बात करते हैं, इसमें जो सब्जेक्ट चलेंगे ना, इनकी प्रैक्टिस बुक जो मिलेगी वो भी आपकी बाइलैंग्वेल होगी। दूसरी बात करते हैं, इसमें, इस प्रैक्टिस बुक में टाइप्स ऑफ क्वेश्चन क्या होंगे, कितने टाइप के क्वेश्चन होंगे। अगर टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की बात करें साहब तो इसमें पहला क्वेश्चन जो होगा वो होगा one liner MCQ type question. जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आज तक पूछे जाते रहे हैं वो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन इसमें रहेगा। दूसरा जो फॉर्मेट रखा गया है मैचिंग लिस्ट का क्वेश्चन होगा। कैसा होगा? मैचिंग लिस्ट का क्वेश्चन होगा कि भाई सूची 1 और 2 का मिलान करें। ऐसे प्रश्नों की श्रृंखला UPSSSC को बहुत पसंद आती है, तो हम लोग इस तरह के भी प्रश्नों की श्रृंखला करेंगे। तीसरा जो हमारा सिनेरियो होगा वो होगा असर्शन रीजन। हाँ, असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन भी हम करेंगे, कथन और निष्कर्ष वाले प्रश्न भी हम करेंगे। ये आजकल खूब ट्रेंडिंग में है, तो UPSSSC-JE 2024 के मेंस में भी इनकी संभावनाएं हो सकती हैं। एक प्रश्न और है जिसे UPSSSC बेहद पसंद करता है, बेहद पसंद करता है, एक तरह का और प्रश्नों की श्रृंखला जो 2016 2018 के पेपरों में देखने को मिली है, क्वेश्चंस इंक्लूडिंग फिगर, यानी ऐसे प्रश्न जिनमें क्या है, चित्र दिए गए हैं, उस चित्र से संबंधित बातचीत आपसे पूछी जा सकती है। तो ये प्रश्न भी हम लोग इस तरह की श्रृंखला में, इस सीरीज में कंप्लीट करेंगे। अच्छा, साथ में आपका एक क्विक रिवीजन, थ्योरी का क्विक रिवीजन भी कराएंगे। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेंगी और इसकी क्लासेस जो चलेंगी per day four hour daily app में लाइव क्लासेस चलेंगी। ऐप में लाइव कोई भी क्लास रिकॉर्डेड नहीं मिलेगी आपको, जितनी क्लास है वो लाइव चलेगी। अगर किसी कारणवश आप लाइव नहीं जुड़ पाते हैं उस दिन, तो वह क्लास आपके एप्लीकेशन में स्टोर रहेगी, आप बाद में भी उसे देख सकते हैं, बाद में भी आप उसे देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। डाउट सेशन जो है, जो भी फैकल्टीज पढ़ाएंगे, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, तो डायरेक्टली आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। आपका अगर उस टॉपिक से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं, डाउट सेशन डायरेक्टली लिया जाएगा लाइव भी, और साथ में आप डाउट सेशन के लिए पर्सनली व्हाट्सएप पे मैसेज भी करके डाउट सेशन अपना ले सकते हैं। ठीक, तो ये जो बातचीत है कि ये बैच के फीचर्स हैं और इस तरह से हम लोग लेकर बैच को चलेंगे। अब थोड़ी दूसरी बात पर आते हैं साहब कि इस पूरे बैच में आप कौन-कौन सी किताबों को शामिल करेंगे ऑब्जेक्टिव की। तो जो किताबों की श्रृंखला है, सबसे पहली जो यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक आती है फिंगरप्रिंट, हम इस किताब को इस श्रृंखला में शामिल करके चलेंगे। इसके सारे प्रश्न हम इस श्रृंखला में करेंगे। इस किताब में जितने भी प्रश्न हैं इन सारे प्रश्नों को हम लोग इस सीरीज में करेंगे। ठीक, अच्छा, दूसरी बात जो है UPSSSC-JE का जो हमारा मेन, मेन एक अलग से सॉल्व पेपर आता है और प्रैक्टिस सेट आता है, सॉल्व पेपर या प्रैक्टिस सेट आता है, ये सॉल्व पेपर या प्रैक्टिस सेट भी हम लोग क्या करेंगे साहब, इसके भी सारे प्रश्न हम लोग लेकर चलेंगे साथ में। UPSSSC के पूरे क्वेश्चन को लेकर चलेंगे जो आज तक पूछे गए हैं, जिनमें कुल आठ पेपर आज तक हुए हैं। UPSSSC-JE ने आठ पेपर कराए और यह आठों पेपर जो है हम लोग इसके सारे प्रश्न हम लोग सॉल्व करेंगे, सारे प्रश्न हम लोग ये वन बाई वन कंप्लीट करेंगे। इसमें ये सारा का सारा हिसाब किताब रहेगा। अब आते हैं इस बात पे कि सर किस ऐप पर क्लास चलेगी। ऐप की बात करनी हो तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, अपने फोन में प्ले स्टोर पर जाइए और वहां लिखिए YCT BOOKS और ये ऐप खुल के आ जाएगा। यही वाला ऐप, इसी ऐप पर आपकी लाइव क्लासेस चलेंगी। आप यहीं से कोर्स भी परचेज कर सकते हैं और क्लासेस भी इसी ऐप पर लाइव चलेंगी। ठीक, अच्छा, अब हम नेक्स्ट बात करते हैं। अगर कोई असुविधा होती है आपको तो आप इस दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, आप इस नंबर से सारी जानकारी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अब हम थोड़ी चर्चा का विषय दूसरा ले आते हैं। ये जो बैच है सर, ये बैच दस तारीख से शुरू हो रही है, दस अगस्त से शुरू हो रही है। एक अगस्त से इसका प्रमोशन शुरू हो चुका था, दस अगस्त से ये बैच शुरू हो रही है। ठीक, इस बैच का जो टाइमिंग होगा, टाइमिंग की बात करें तो वो बारह बजे दोपहर से लेकर तीन बजे दोपहर के बीच में होगा। अगर किसी कारणवश आप इस समय में क्या कर रहे हैं, कंफर्टेबल नहीं है, तो आपकी क्लास आपके ऐप में रहेगी। आप उसे अगले दो सालों तक के लिए, यानी बैच की वैलिडिटी कितनी होगी, सबसे खास बात तो यह है कि बैच की वैलिडिटी जो होगी ये दो साल तक के लिए होगी। कितने साल तक के लिए? दो साल तक के लिए होगी। ठीक, तो आप ऐसे कर सकते हैं। अब आते हैं हम इस बात पे इसमें लीडिंग टीम की भूमिका मैं निभाऊंगा, मैं यानी विवेक शर्मा, और मैं इसी से बातचीत करूंगा, ठीक है। अच्छा, BATCH की फीस वगैरह का मैंने बता दिया है आपको, ये 15 अगस्त तक ये फीस रहने वाली है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। नाउ इस BATCH का एक और मॉड्यूल है, वो मॉड्यूल क्या है? ये BATCH जो है SELECTION BATCH के नाम से है। किस नाम से है? SELECTION BATCH के नाम से है। और SELECTION BATCH का एक और मॉड्यूल है, आप इस BATCH को चाहें तो SUBJECT-WISE भी ज्वाइन, ज्वाइन कर सकते हैं, SUBJECT-WISE, जिसमें सबसे पहला सब्जेक्ट जो अभी शुरू हुआ है वो है BUILDING MATERIAL। क्या सब्जेक्ट है? BUILDING MATERIAL। अगर आप SUBJECT-WISE ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप SUBJECT-WISE भी ज्वाइन कर सकते हैं, और पर सब्जेक्ट आपकी जो फीस होगी वो लगभग 99 रुपीज पड़ेगी। आप पर सब्जेक्ट 99 रुपीज की फीस में भी ये BATCH ज्वाइन कर सकते हैं, सेम BATCH आप ज्वाइन कर सकते हैं 99 रुपीज की फीस में। हर एक सब्जेक्ट ऐसे ही आता जाएगा इंडिविजुअली, और हर सब्जेक्ट को आप वन बाई वन करके ज्वाइन करते जा सकते हैं, ठीक। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात आपके दिमाग में ये आएगी कि सर यही सब्जेक्ट क्यों शुरू किया आपने, पहला सब्जेक्ट BUILDING MATERIAL ही क्यों शुरू किया? तो इस कहानी पर अगर चलें तो हम आपको एक जनरल डिस्क्रिप्शन दे देते हैं कि हमने सबसे पहले यही सब्जेक्ट क्यों शुरू किया, सबसे पहले यही सब्जेक्ट क्यों शुरू किया। अगर UPSSSC का, अगर UPSSSC का आप थोड़ा सा आज तक जितने पेपर हुए हैं उनका एनालिसिस देखें, उनका एनालिसिस करें, तो आपको एक चीज देखने को मिलेगी, एक चीज देखने को मिलेगी एनालिसिस में। आप कहेंगे सर वो क्या देखने को मिलेगा? मैंने कहा पहला सब्जेक्ट देखिए BUILDING MATERIAL। कौन सा सब्जेक्ट? BUILDING MATERIAL पहला सब्जेक्ट, इसीलिए इसी क्रम में शुरू किया गया है। BUILDING MATERIAL पहला सब्जेक्ट देखें तो ये BUILDING MATERIAL 2015 के पेपर में लगभग 6 प्रश्न, अच्छा 2016 के पेपर में 2 प्रश्न, 2016 का जो बड़ा वाला एग्जाम हुआ था 19/12/2021 को, अभी रिसेंट में हुआ था, इसमें जो है जिसकी ज्वाइनिंग भी हो चुकी है, इसमें लगभग 14 प्रश्न और 2018 में देखें तो 9 प्रश्न। तो एक बड़ी श्रृंखला है प्रश्नों की जो इसमें लगातार पूछी जाती रही है। इसीलिए पहला सब्जेक्ट जो हम लोग ने शुरू किया है वो है BUILDING MATERIAL। दूसरा सब्जेक्ट जो आगे चलकर शुरू होगा वो होगा सॉइल मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक्स। सॉइल मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक्स। देखो अगर इनमें बात करो तो 14 क्वेश्चन, 14 क्वेश्चन, 13 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन, सॉइल मैकेनिक्स का एक प्रॉपर वेटेज लगातार बना हुआ है हर साल। अच्छा नेक्स्ट बात करिए सर, अगला सब्जेक्ट हाइड्रोलिक्स। हाइड्रोलिक्स में बात करिए, इसका भी नंबर देखें तो 16 नंबर मैक्सिमम और मतलब क्वेश्चन मैक्सिमम और 9 नंबर मिनिमम। अच्छा अब बात करते हैं हम सर अगला सब्जेक्ट जो चलेगा हम लोग का वो सब्जेक्ट चलेगा CONCRETE TECHNOLOGY। CONCRETE TECHNOLOGY की बात करते हैं तो CONCRETE TECHNOLOGY आज तक UPSSSC-JE में 5 क्वेश्चन मिनिमम और 12 क्वेश्चन मैक्सिमम पूछा गया है, तो यह भी चलेगा। नेक्स्ट सब्जेक्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो अगला सब्जेक्ट अपना जो है वह है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, सोम जिसे आप लोग कहते हैं। सोम जो है ये मिनिमम पांच क्वेश्चन, सॉरी एक क्वेश्चन और मैक्सिमम 22 क्वेश्चन तक पूछा गया है, तो हम इस पर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। इरिगेशन इंजीनियरिंग से प्रश्न कम रहे हैं, 2 क्वेश्चन रहा है 2016 के पेपर में, तो आप 2 क्वेश्चन रहा है तो ये भी हम पढ़ेंगे, ठीक, क्या पता इस साल पूछा जाए।
नेक्स्ट, अगला जो चलेंगे, अगला सब्जेक्ट जो चलेगा वो सब्जेक्ट क्या है, सीएमई, हाँ, कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट। ये कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट जो चलेगा, देखो इससे आज तक एक भी प्रश्न नहीं आया, लेकिन ये हम कहीं ना कहीं इसको पढ़कर चलेंगे ताकि एग्जाम में आए तो कोई समस्या ना हो। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट जो चलने वाला है वो है सर्वेइंग। हाँ, आप कहते हैं ना सर्वे, तो सर्वे चलेगा जिसमें पंद्रह क्वेश्चन, अगर बात करें पंद्रह क्वेश्चन, सैंतीस क्वेश्चन, इक्कीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन इस क्रम में पूछे गए हैं। यानी मैक्सिमम बात करिए तो मैक्सिमम थर्टी सेवन क्वेश्चन पूछे गए हैं, और मिनिमम बात करिए ना साहब तो मिनिमम जो है एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो चालीस परसेंट तो लगभग यही ले आ रहा है साहब। अच्छा, अगला देखिए मैकेनिक्स की बात करिए तो मैकेनिक्स भी हम लोग पढ़ेंगे, डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर भी पढ़ेंगे हम लोग। आरसीसी अगर इसकी चर्चा करें तो आरसीसी में मिनिमम आठ क्वेश्चन पूछे गए और मैक्सिमम सत्ताईस क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये भी चलेगा। अगला चलेगा building construction and maintenance engineering, इसे आप लोग बीसीएमई कहते हैं। क्या कहते हैं? बीसीएमई कहते हैं। और ये बीसीएमई जो चलता है, बीसीएमई का अगर एनालिसिस करनी हो तो एक क्वेश्चन मिनिमम आया है, आठ क्वेश्चन मैक्सिमम आया है। साहब ये आठ क्वेश्चन दो हज़ार सोलह के पेपर में निर्णायक स्थिति लाया था, मतलब सिलेक्शन होगा या नहीं वो ये डिसाइड कर रहा था। अच्छा, नेक्स्ट बात करते हैं पीएचई जो आता है आपका पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, या कुछ लोग इसे एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग कहते हैं। अगर इसकी चर्चा करें तो मिनिमम ये तीन नंबर का आया है और मैक्सिमम सत्रह। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग। ये एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग मिनिमम दो नंबर, मैक्सिमम बीस नंबर। ये नंबर का मतलब क्वेश्चन है, नंबर ऑफ क्वेश्चन है, ठीक, मार्क्स नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगला जो हम लोग को देखने को मिलेगा लास्ट एंड फिफ्टीन सब्जेक्ट, पंद्रहवां सब्जेक्ट अपना जो देखने को मिलेगा वो है highway, railway and bridge engineering. और अगर इसकी बात करते हैं तो दस क्वेश्चन, ग्यारह क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है हर साल। बात समझ रहे हैं? मतलब मैक्सिमम बात करिए तो चौदह क्वेश्चन और मिनिमम बात करिए तो तीन क्वेश्चन इसमें आए हुए हैं। तो हम लोग ये टोटल पंद्रह सब्जेक्ट इस पूरे BATCH में लेकर चलेंगे। कितने सब्जेक्ट लेकर चलेंगे? ये पंद्रह सब्जेक्ट लेंगे जिनका सीक्वेंस ऐसे ही होगा। और आप अगर चाहें तो भाई इसमें सब्जेक्ट वाइज भी जुड़ सकते हैं और कंप्लीट BATCH में भी जुड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आप अगर मन करता है तो आप सब्जेक्ट वाइज जुड़िए, कंप्लीट भी जुड़िए, कोई समस्या वाली बात नहीं है, ठीक। अब आपके दिमाग में एक बात होगी कि सर पेपर का सिलेबस तो आया नहीं, फिर अभी से BATCH करने का क्या मतलब है, अभी से BATCH करके क्या फायदा होगा? हमने कहा जब भी सिलेबस आएगा, सिलेबस आएगा तो इस सिलेबस में दो पार्ट होंगे, इस सिलेबस में दो पार्ट होंगे। क्या क्या पार्ट होगा इस सिलेबस में? दो पार्ट होगा। एक तो पार्ट होगा टेक का यानी टेक्निकल का, और एक होगा नॉन टेक का। नॉन टेक का होगा। नॉन टेक में जैसा लोग प्रोबेबल अनुमान दिखा रहे हैं, कह रहे हैं कि यूपी स्पेशल होगा, यूपी स्पेशल होगा, उत्तर प्रदेश के संबंध में कुछ विशिष्ट प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अच्छा, और दूसरा होगा कंप्यूटर, ऐसा लोग कह रहे हैं। मैं अभी कुछ इस पर नहीं कह रहा हूं, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं क्योंकि जब तक ऑफिशियल रिजल्ट ना आ जाए या ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए तब तक हम कुछ नहीं कहेंगे। तो ये कंप्यूटर बता रहे हैं ये होगा, लेकिन टेक्निकल तो होगा ही होगा, ये कंफर्म है। और टेक्निकल के वो सारे पेपर होंगे जो इन्होंने अभी तक पूछे हैं, यानी टेक्निकल का वो पूरा सिलेबस कवरअप चलेगा। तो हम लोग की जो अप्रोच होगी, हम लोग शुरुआत अपनी यहाँ टेक्निकल से करेंगे और जब बोर्ड हमें क्या करेगा, जब भी कभी बोर्ड हमें एनालिसिस करके या ऐसे कहेगा कि भाई नोटिस देके हमें सिलेबस बता देगा कि ये होगा सिलेबस, तो हमारा टेक्निकल पहले से पूरा रहेगा, हम इस नॉन टेक वाले सिलेबस को कवरअप कर देंगे। ठीक, अच्छा, अब सबसे जरूरी बात है सिलेबस क्या रहने वाला है साहब, सिलेबस क्या रहने वाला है, टेक्निकल का सिलेबस बताइए। जैसे अभी 2018 का जो पेपर हुआ था वो पेपर कुछ इस तरीके की इस पैटर्न पर हुआ था, इस पैटर्न पर, इस पैटर्न पर हुआ था। तो इसमें नॉन टेक भी था, टेक भी था, दो पेपर अलग अलग हुए थे। टेक्निकल का पेपर जो था वो 150 क्वेश्चन का हुआ था, 600 नंबर का 2 घंटे का पेपर था, तो हम लोग ऐसे देख पा रहे थे। लेकिन सिलेबस क्या होगा टेक्निकल का, हमें थोड़ा ये बताइए। जो सिलेबस की बात करते हैं, यहां देखिए CIVIL ENGINEERING का जो सिलेबस है, इसमें building material, estimate, costing, valuation, surveying, soil machines, hydraulics, transportation, engineering, environmental, देख रहे हैं, ये सिलेबस हमें देखने को मिलेगा, ये सिलेबस देखने को मिलेगा। यहां engineering standard test, uses, manufacturing, quarrying of material, ये पूरा सिलेबस एज it is आपका BATCH इसी सिलेबस के हिसाब से डिजाइन किया गया है जैसा पहले आया था। ठीक, और इसमें कुछ नए टॉपिक अगर ऐड होंगे तो BATCH में आगे चलकर ये टॉपिक भी ऐड किया जाएगा। अब आते हैं साहब कि BATCH की फीस क्या होगी, BATCH कैसे Download करें, कैसे एसेस करें। तो BATCH चाहे तो आप SUBJECT-WISE भी ज्वाइन कर सकते हैं और चाहे तो चाहे तो पूरा कॉम्बो BATCH भी ज्वाइन कर सकते हैं। SUBJECT-WISE भी BATCH की फीस जो पड़ेगी पर BATCH जो है 99 रुपीस के आसपास पड़ेगा। और अगर आप कॉम्बो ज्वाइन करते हैं, कॉम्बो ज्वाइन करते हैं तो कॉम्बो की चर्चा करें अगर आप, तो कॉम्बो भाई आपको जो देखने को मिलेगा वो 1499 का देखने को मिलेगा, यानी कॉम्बो BATCH 15 अगस्त तक आप 1499 में ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा और साथ में कम से कम इंडिया के टॉप मोस्ट फैकल्टीज में से काफी लंबे चौड़े एक्सपीरियंस वाले लोग जिन्होंने वाइड वैरायटीज ऑफ इंस्टीट्यूशंस में काम कर रखा है, इंडिया के लीडिंग इंस्टीट्यूशन में काम कर रखा है, वो पढ़ाएंगे। ठीक है, तो ये आप ज्वाइन कर सकते हैं ऐसे। इस BATCH को कैसे ज्वाइन करें, ऐप कहां से Download करें, कुछ नहीं करना है आपको, आपको सीधा सीधा कहां जाना है, प्ले स्टोर पर जाना है और वहां लिखना है YCT BOOKS और ये वाला लोगो के साथ आपका एप्लीकेशन आ जाएगा, Download कर लीजिएगा और वहां जाएंगे तो BATCH आपको मिल जाएगा। BATCH का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दे रहे हैं और अगर कोई असुविधा होती है तो ये नंबर नोट कर लीजिए, इस नंबर पर आप Whatsapp करके, कॉल करके जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक, अब आते हैं साहब, ये तो कहानी रही इसकी कि BATCH कैसा होगा, कैसे चलेगा और ये जो ऑफर है कब तक रहेगा। ऑफर ये 15 अगस्त तक रहेगा, यानी 16 अगस्त के बाद ये ऑफर वैलिड नहीं माना जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये स्थिति है साहब। अब इस BATCH में सबसे जरूरी एक सूचना है जो मुझे आपको देनी है। इस BATCH में हम सबसे पहले कैसे पढ़ेंगे, सवाल ये आता है, कई बार हमारे दिमाग में सवाल ये आता है कि इस BATCH में हम पढ़ेंगे कैसे। तो देखो, इस BATCH का डेमो क्लास जो है वो हो चुका है, डेमो क्लास एक दो डेमो क्लासेस हो चुके हैं, तो आप ये डेमो क्लासेस जो है देख सकते हैं। कैसे देख सकते हैं भाई, अगर इन डेमो क्लासेस की बात करें आप तो कैसे देख सकते हैं, आप इन डेमो क्लासेस के लिए एप्लीकेशन Download कीजिएगा, उसमें जाइएगा और इसमें डेमो क्लास जो हुआ है आप उसको यहां से देख सकते हैं। देखिए कि डेमो क्लास में सबसे पहली बात जो हुई है, डेमो क्लास में जो सबसे पहली बात हुई है वो बात क्या हुई है कि भाई ये पहला सब्जेक्ट अपना शुरू हुआ। कौन सा सब्जेक्ट शुरू हुआ? पहला सब्जेक्ट ये शुरू हुआ। और इस सब्जेक्ट में देखिए सबसे पहले आपको सिलेबस इत्यादि बता दिया गया और आफ्टर देन टॉपिक बता दिए गए सिलेबस क्या है, और फिर हमने इस पूरे एक टॉपिक को पढ़ाया। पढ़ाने के बाद, पढ़ाने के बाद अब लैंग्वेज देख सकते हैं आप, यहां कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पढ़ाने के बाद पूरा एक टॉपिक, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने प्रश्न आए हैं ये बाइलैंग्वली आप इन क्वेश्चंस को एसेस कर पा रहे हैं, बाइलैंग्वली इन क्वेश्चंस को एसेस कर पा रहे हैं। तो ऐसे ही पूरा BATCH चलेगा। मतलब इस BATCH का जो मूल कॉन्सेप्ट होगा, पहले हम थ्योरी पढ़ेंगे और फिर हम क्वेश्चंस करेंगे, फिर हम क्वेश्चंस करेंगे। ऐसे ही ये BATCH चलेगा पूरा और इस BATCH के पूरे लेक्चर पीडीएफ इत्यादि आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। तो आई होप कि आप लोग के सिलेक्शन में ये BATCH एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाए और इसी के साथ जो है धन्यवाद। लेकिन अगर इस BATCH को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, बहुत जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, चाहे आप SUBJECT-WISE ज्वाइन कर लीजिए, चाहे कॉम्बो BATCH में ज्वाइन कर लीजिए। और कोई भी असुविधा होती है यदि आपको BATCH से संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो आप इन नंबर्स पर बात करके, इन नंबर्स पर बात करके क्या कर सकते हैं, BATCH की सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं, BATCH की सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। ये नंबर आप नोट कर लीजिएगा और BATCH का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगा, ऐप का लिंक भी होगा और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा होगा। आप वहां डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन करके जो भी जानकारी चाहते हैं वो जानकारी आप ले लीजिएगा। आई होप कि आपको ये पूरी बात समझ में आई हो और यूथ कंपटीशन टाइम्स का ये इनिशिएटिव आपके लिए कारगर साबित हो। धन्यवाद।